Hello friends, welcome back to our YouTube channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मठरी बनाने का ऐसा नया और अनोखा तरीका, जिसके लिए आपको ना तो मैदे की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही मठरी बनाने के लिए आपको उसे घंटों बेलना पड़ेगा। एकदम कम समय में एकदम खस्ता मठरी हमारी बन करके तैयार होगी और आप इसे महीनों स्टोर भी कर सकते हैं और जब चाहे इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ये नए तरीके की खस्ता मठरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। आप चाहें तो मैदा भी आप ले सकते हैं। और अब हम इसमें हम एक चम्मच हम अजवाइन डाल देंगे। तो अजवाइन को हम इस तरह से हथेलियों से क्रश करके डालेंगे, इससे अजवाइन का फ्लेवर जो है बहुत ही बढ़िया आता है। और अब हम इसमें हम आधी चम्मच हम नमक डाल देंगे। तो मठरी में जो है नमक कम ही पड़ता है, तो नमक आप ध्यान से ही डालें। और अब हम इसमें हम एक बड़े चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे, तो इसको भी हम हथेलियों से क्रश करके हम डालेंगे। और अब हम इसमें हम आधी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च डालेंगे। तो आप मठरी में जब भी काली मिर्च आप डालें तो दरदरा कूट करके ही डालें, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। मठरी को खस्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कटोरी रिफाइंड ऑयल लिया है। तो मैंने यहाँ पर तीन कटोरी गेहूँ का आटा लिया था, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे आधी कटोरी रिफाइंड ऑयल लिया है। तेल को हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। हम हल्का गर्म तेल किसी भी स्नैक्स में डालते हैं तो वो और भी खस्ता बनते हैं। तो तेल हमारा जो है हल्का सा गर्म हो गया है। तेल को ज़्यादा गर्म हमें नहीं करना है, बस हल्का सा गर्म करना है। तेल को हम आटे में हम डाल देंगे और इसको हम एक चम्मच से हम मिला लेंगे, क्योंकि अभी तेल जो है हल्का सा गर्म है तो इसको हम हाथों से हम नहीं मिलाएंगे। पहले इस तरह से हम चम्मच से हम मिला लेंगे। और अब हम इसे हम हाथों से अच्छे से हम मिला लेंगे ताकि जो ऑयल है वो आटे में बढ़िया तरीके से मिल जाए। ऑयल मिलाने के बाद देखिए आटे का कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो हमारा मोयम परफेक्ट है। अगर आपको नहीं पता चलता है तब थोड़ा सा आटा लेके इस तरह से मुट्ठी बांधिए तो ये देखिए बढ़िया तरीके से बाइंड हो रहा है। तो हमारा मोयम जो है परफेक्ट है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका हम सख्त आटा लगा करके हम तैयार कर लेंगे। तो मठरी के लिए आटा जब भी लगाएं तो आपको आटा जो है टाइट ही लगाना है, सॉफ्ट नहीं लगाना है। मठरी का आटा लगाना बहुत ही सिंपल है, कोई झंझट नहीं है। मुझे यह तरीका बहुत ही आसान लगा तो इसलिए मैंने आपके साथ ये तरीका शेयर किया है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे आटा गूँथ करके तैयार कर लिया है। मैंने एकदम सख्त आटा लगा करके तैयार किया है। इसको हम ढककर दस मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे ताकि आटा जो है सेट हो जाए। तो ये देखिए दस मिनट हो गए हैं, हमारा आटा जो है एकदम बढ़िया से सेट हो गया है। तो हम एक बार फिर से हम अच्छे से हम मसल लेंगे। इसको हम चकले पर रख कर आटे को इस तरह से हम लंबाई में हम रोल कर लेंगे। यहाँ पे इसको अच्छे से मसल लिया है। इससे क्या होगा ना कि इसमें बढ़िया से एयर बबल्स बनेंगे, हमारी मठरी एकदम खस्ता बनेगी। अब हम यहाँ पर हम एक कैंची लेंगे और प्लेट लेंगे और कैंची की मदद से इस तरह से हम छोटे छोटे टुकड़ों में से हम काट लेंगे। इस तरह से हम सारी मठरी हम बना करके हम तैयार कर लेंगे। इससे समय भी बहुत कम लगता है और बहुत ही जल्दी ढेर सारी मठरी बन करके तैयार हो जाती है।
मठरी आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकते हैं तो इसलिए आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारी मठरी को काट करके तैयार कर लिया है। तो चलिए इसको हम फ्राई कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर तेल गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था, तो तेल को हम चेक कर लेते हैं। तो आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा आप आटा डाल के आप चेक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे टूथपिक से चेक किया है, तो ये देखिए इसमें हल्के हल्के बबल्स आना शुरू हो गए हैं, तो हमारा तेल परफेक्ट गर्म है। तब हम इसमें हम सारी मठरी को हम डाल देंगे जितनी एक बार में आएंगी। और इसको फ्राई करने के लिए आपका तेल जो है हल्का गर्म होना चाहिए और मीडियम टू लो फ्लेम पर ही आपको इसे फ्राई करना है। तेल में हम मठरी को हम डालेंगे तो इसमें देखिए ढेर सारे बबल्स आ गए हैं। जैसे जैसे मठरी सिकने लगेंगी ये बबल्स जो है कम हो जाएंगे। जब हम मैदे की मठरी बनाते हैं तो वो लाइट कलर की होती हैं, लेकिन ये आटे की मठरी है इसलिए इसका कलर जो है थोड़ा सा डार्क रहेगा, लेकिन टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, टेस्ट इसका सेम ही रहेगा। तो मैंने यहाँ पे सारी मठरी को डाल दिया है। इसको हम दो बैच में हम फ्राई करेंगे। इसे हमें बार बार चलाने की ज़रूरत नहीं है, इसे हम बीच बीच में एक दो बार इसे हम थोड़ा सा उलट पलट कर देंगे। देखिए मठरी जो है एकदम बढ़िया तरीके से crisp हो गई है, इसमें बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है। तो इसको हम एक प्लेट में हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम सारी मठरी जो है हम फ्राई कर लेंगे। मठरी बनाना बहुत ही आसान होता है, लेकिन इसमें कुछ छोटी छोटी बातों का खास ख्याल रखना पड़ता है। जैसे मठरी बनाने के लिए आप उसमें नमक जो है बहुत ही कमी डालें और आटा एकदम सख्त लगाकर आप तैयार करें। उसको फ्राई करने के लिए हल्के गर्म तेल में और लो फ्लेम पर इसे आप फ्राई करें तो एकदम क्रिस्पी आपकी मठरी जो है बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारी मठरी बना करके तैयार कर ली है और कितनी खस्ता और क्रिस्पी बन करके ये तैयार हुई है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए एकदम क्रिस्पी बनकर हमारी मठरी तैयार हुई है। आप इसे ठंडा करके एक साफ़ सूखे डिब्बे में भरकर आप रख दीजिए और आप इसे महीनों एंजॉय कर सकते हैं। इसे चाय के साथ या छोटी मोटी भूख हो तो आप इसे एंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। और इस तरीके से अगर आप मठरी बनाएंगे ना तो आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और कम समय में आप ढेरों मठरी बनाकर आप तैयार कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।